अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मेरी वीडियो उसको लाइक करें और दोस्तों साथ शेयर करना ना भूलें खाइस आज हमबात करेंगे बुक्मा की जैसे कि हमारे लैपटाउप में जो भी लिंक होता हैं उसे बुक्मा कर लेते हैं कि एज ली हमें बार बार सरच ना करना पड़े हम क्लिक करके अपना वक टाइम बचा सकें तो कई शेक món क्या होता है कि हमारे कुछ ऐसे रिजन के वज़े से हमें विंडोस फॉर्मेट करने परती है तो हमारे सारे लिंक जो होते हैं बुक मार्ग जो होते हैं वो डिलीट हो जाते हैं तो उसे सेफ करना बता दूँगा आपको और उसी लिंक को उसी बुक मार्ग को सेफ करके दूसर इस्तेमाल करते हैं, मतलब व्यूजर करते हैं व cannot realize पर बाइब dwinson की स्क्रीन पर अगये थरी डॉट पर यह करेंगे यह पर अब देखे यह bookmark आपको दिख रहा होगा इस पर okay करेंगे और यहाँ पर bookmark manager पर ओके करेंगे क्लिक के हमने अब देखे गाईज यह हमारा bookmark आ रहा है देखे गाईज यह हमारा पूरा bookmark है अब हम इसे जो है safe करेंगे तो three dot पे ok करेंगे और यह लिखा है export bookmark इस पे हम ok करेंगे अब इसके हम duck stop पर जाएंगे safe करेंगे हम कहीं भी कर सकते हैं आप कहीं भी कर सकते हैं डेक्स्टॉप पे करेंगे और यह इर्फान नाम का फोल्डर है इस पे आकर हम ओके करेंगे और यहाँ पर हम सेफ कर देंगे तो गैज दिखाते हैं आपको यह हमारा बुकमार कहां पर सेफ हो गया है तो इसे हम कट कर देंगे देखे गैज अब हम आ डाइरेक्ट कर सकते हैं यहां से अब गाईज आपको दिखाते हैं दूसरे PC पर कैसे इसे इंपोर्ट करना हुगा तो देखिए गाईज दूसरे लेप्टॉप पर आएंगे थ्री डॉट पर ओके करेंगे बुक मार्ट पर ओके करेंगे देखिए गाईज यहां पर जो हमारा कोई बुक मार्ट शोर नहीं हो रहा है बिक मार्क मनेजर पर ओके करेंगे देखिए MPTA यहां पर शोर नहीं हो रहा है थ्री डॉट पर ओके करेंगे अब देखिए यहां पर import करेंगे हम import bookmark पहोगे करेंगे तो यह देखिए folder आगया जहां भी हम save कर रखेंगे वहाँ से हम open कर लेंगे देखिए हम यहां save किए हैं यहां open कर लेंगे देखिए गईज यहां हमारा bookmark आ गिया है दूसरे laptop की pc पर कि क्रोंध पर हम लेब हैं से अब हम Countak टेखाते हैं आपको देखिए घ्री आप्कोई और बेप उपन कर रहा हूं देखिए गईस प्रॉपर तरीके से यह वर्क कर रहा है देखिए एपन औहोगिया कि अ